हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? और आज कैलकुलेशन यानी जो हम टॉपिक का लेकर आए थे, TRICK, जो हम आपसे, जो हम एक TRICK लेकर आए थे कि TRICK से गुना करें, सॉरी, ठीक है, कल की जो क्लास थी जिसमें हमने आपको सिखाया था कि TRICK से गुना करें, तो कल की क्लास में बहुत सारे ऐसे टॉपिक थे जो हमने आपको नहीं बताया था। तो आज वो जो मेन मेन पॉइंट है, जो मेन मेन टॉपिक है TRICK से गुना करने वाला, आज हम दूसरी क्लास में एकदम कंप्लीट करने वाले हैं। जल्दी से आप सभी लोग लाइव आ जाइए, एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और आज की क्लास कल से भी ज़्यादा बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि आज हम और भी हाई लेवल के क्वेश्चंस का TRICK से करेंगे गुना, वो भी बिना पेन पेपर उठाए चुटकियों में। मतलब जो काम दो मिनट में हो रहा था वो अब काम दो से चार सेकंड में हो जाएगा, ठीक है। चलिए जल्दी से लाइव आ जाइए। एक बार आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और नया फाउंडेशन बैच में कल तक ऑफर है, मैथ और रीजनिंग का फाउंडेशन बैच पांच अप्रैल से शुरू हो रहा है और ऑफर कल लास्ट दिन है, 200 का डिस्काउंट चल रहा है बस कल लास्ट तक, ठीक है। तो चलिए सब लोग तैयार हैं, शुरुआत की जाए आज के क्लास की। चलिए तो पहला सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर जो मेन टॉपिक आज हम शुरू करने वाले, TRICK से गुना करें, ना पेन ना पेपर, डायरेक्ट आंसर। और आज की जो क्लास है बहुत ही खास है, क्योंकि आज हम आपको सिखाएँगे तीन अंक वाला गुना, तीन अंक वाला गुना, वो भी चार लाइन में नहीं, एक लाइन में सिर्फ उत्तर करने के लिए कि कैसे तीन अंक वाली संख्या का गुना एक सेकेंड में किया जा सकता है। आइए आप सभी लोग सीखिए हमसे, एकदम इजी रहेगा। जैसे मान लीजिए कि एक संख्या हम दे रहे हैं, दो अंक वाला और सौ के नजदीक वाला तो हम कल ही सिखा चुके हैं, थोड़ा बहुत हमने पिछले क्लास में दशमलव वाले टॉपिक पर भी डिस्कस किया था। आज हम करेंगे तीन अंक वाला गुना। जैसे मान लीजिए दो तीन एक, ठीक है ना, दो तीन एक गुने तो तीन दो, चार। अब इसको गुना करना हो तो पहले कैसे करते थे आप लोग ये देखिए, और अब हम कैसे करेंगे ये आपको बताएँगे। सब लोग एकदम ध्यान से रहिएगा। सबका वेलकम है, स्वागत है ड्रीम क्लासेस में। और बिना पेन पेपर उठाए कैसे तीन अंक वाली संख्या का गुना यू चुटकियों में किया जा सकता है, आज की क्लास में हम आपको सिखाएँगे। सब लोग लाइव आ चुके हैं, सब लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। आपने पहले कैसे सीखा, जस्ट अ सेकेंड, ठीक है, आपने पहले कैसे किया? कहेंगे सर हम पहले ऐसे करते थे, चार एकम चार, ठीक है ना, चार एकम चार, चार तिया बारह के दो, हाथ में रहा एक, चार दूनी आठ और एक नौ, एम आई राइट। फिर करते थे दो एकम दो, तीन दूनी छह और दो दूनी चार। फिर करते थे तीन एकम तीन, तीन तिया नौ और तीन दूनी छह, और फाइनली इसको जोड़ा जाता था। ये चार हो गया, ये दो दो चार हो गया, नौ छह पंद्रह तीन अट्ठारह के आठ, हाथ में रहा एक, नौ चार तेरह, और हाथ में एक था, तेरह एक चौदह, अभी भी हाथ में एक, तो छह और एक सात, सेवन फोर एट फोर, जी हाँ seven four eight four four, ये आया इतना लंबा तामझाम। अब इसी चीज को डियर स्टूडेंट, अब इसी चीज को बिना पेन पेपर उठाए एक लाइन में कैसे करेंगे? सेम क्वेश्चन, दो तीन एक गुने तीन दो चार। देखिए इस संख्या को आप बिना पेन पेपर एक लाइन में कैसे गुना करेंगे ये हम सिखाएँगे। सब लोग आ गए हैं लाइव, सब लोग जुड़ गए हैं एकदम हमारे साथ, वेरी गुड। चलिए देखिए, चलिए आइए देखिए कैसे करेंगे इजीली सॉल्यूशन। इसका एक छोटा सा ट्रिक होता है, हम यहां लिखा देते हैं, समझ आप खुद जाइएगा। पहले आप ऐसे फर्स्ट स्टेप में यूज करिएगा, सेकेंड स्टेप में आप कुछ ऐसे यूज करिएगा, गुणा करके जोड़ना है। थर्ड स्टेप थोड़ा सा समझने में समय लगेगा, लेकिन यकीन मानिए सीख जाइएगा। ये थर्ड स्टेप में, फोर्थ में भी सेकेंड जैसा ही रूल है और फिफ्थ में फर्स्ट जैसा रूल है। ये ये पहला स्टेप, ये दूसरा स्टेप, ये तीसरा स्टेप, ये चौथा स्टेप और ये पांचवा स्टेप। आइए ये आप अपनी कॉपी में नीचे वाला जरूर नोट करिएगा डियर स्टूडेंट। चलिए जितने भी seven four eight four four कैसे एक लाइन में करेंगे, आइए सीखिए। देखिए करना क्या है, पहला जो ये वाला लाइन है ना, इसका कहना है कि सर इन दोनों को आपस में गुणा करिए। अच्छा एक बात और याद रखिएगा, ये जो रूल हमारा लग रहा है उसके ऊपर एक कंडीशन है, कंडीशन है वन टाइम वन डिजिट।
वन टाइम वन डिजिट, यानी एक बार में आपको एक ही अंक लिखना है, वन टाइम वन डिजिट। जी हाँ, चलिए, तो आपको एक बार में एक अंक, वन टाइम वन डिजिट का मतलब एक बार में एक अंक यूज करना है, लिखना है। तो इन दोनों को पहले गुना करिए, ये वाला इधर से यूज कर रहे हैं हम, ध्यान से देखिएगा, पहले ऊपर नीचे गुना, तिरछा तिरछी गुना, ऊपर नीचे तिरछा तिरछी, फिर ऊपर नीचे गुना करके जोड़ना, फिर तिरछा तिरछी, फिर ऊपर नीचे। तो ये उसको यूज कैसे करेंगे, बस दो से तीन क्वेश्चन देखिए, जीवन में ये बहुत काम की चीज है। अच्छा, ये क्या कर रहे हैं हम, गुना कर रहे हैं, सॉरी, ठीक है। तो करना क्या है, पहले ऊपर नीचे चार एकम चार हो गया। सेकेंड स्टेप में इन दोनों को गुना, देखिए है ना तिरछा तिरछी, ये सेकेंड स्टेप है। तो तिरछा तिरछी गुना करके क्या करना है, जोड़ना है। तो देखिए तिरछा तिरछी कैसे होगा, ऐसे चार तिया बारह और दो एकम दो, तो दोनों को जोड़ दीजिए, बारह दो गुना करने के बाद जोड़ना है, बारह दो चौदह, तो चार तिया बारह, दो एकम दो, बारह दो चौदह के चार, अभी हाथ में रह गया एक, याद रखिएगा हाथ में एक है, कितना है भाई, हाथ में एक है। अभी देखिए रूल कहता है, हमने ये वाला, ये थोड़ा सा हार्ड है, समय लगेगा सीखने में, लेकिन इतना नहीं कि आप सीख नहीं सकते। रूल कहता है फर्स्ट एंड लास्ट को गुना करिए, ठीक है, फिर लास्ट एंड फर्स्ट को गुना करिए, और फिर अप एंड डाउन को गुना करिए, तीनों को जोड़ दीजिए आपस में। कैसे समझिए, समझिए, फर्स्ट एंड लास्ट चार दूनी या फिर दो चक आठ, ध्यान में रखिएगा, तीन एक कम तीन, पहले जोड़िए आठ तीन ग्यारह, करिए क्या, दो चक आठ आया, तीन एक कम तीन, तो आठ तीन ग्यारह पहले जोड़ दीजिए, फिर इन दोनों को भी गुना करिए, तीन दूनी छह, ग्यारह, आठ तीन ग्यारह और ग्यारह छह सत्रह, और हाथ में ये एक था, सत्रह एक अठारह, अभी हाथ में एक। अब फोर्थ स्टेप जो ये वाला दिख रहा है ना, इसका कहना है कि इन दोनों को आपस में गुना करिए। पहले तो ये दोनों था, लेकिन अब इधर वाला, क्योंकि ये उधर यूज हो रहा था, इन दोनों को आपस में गुना करिए, यानी दो दूनी चार और तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, दो दूनी चार, उसके बाद जोड़ना होता है। देखिए तीन तिया नौ, दो दूनी चार, नौ चार तेरह और हाथ में एक है, तेरह एक चौदह, ठीक है, चौदह अभी भी हाथ में एक है, ठीक है, है ना, अभी भी ये हाथ में एक, तो करना क्या है, तीन दूनी छह और हाथ में एक है तो सात करिएगा, ठीक है, जस्ट सेकंड।
चलिए, यहाँ तक किसी को कोई परेशानी डियर स्टूडेंट, कोई समस्या, कोई मन में विचार, कोई एक भी सवाल, देखिए कितना इजीली, कितना आसान तरीके से हमने इस प्रश्न को सिखाया है। अभी टेंशन मत लीजिए, चार पांच सवाल और करेंगे, उसके बाद और नए नए मेथड हम लेकर आएंगे, और भी नए नए तरह का गुणा आज के क्लास में हम आपको सिखाएंगे। मतलब सीधे सीधे कहिए कि भाई आज आपको गुणा में परांगत बना देंगे। मतलब जब भी आप मैथ बनाने बैठिएगा, और देखिए ये जो अभी आप सीखे हैं ना, इसको कॉपी में जरूर नोट करिएगा या स्क्रीनशॉट लीजिएगा। आपको इसको सीखने के बाद अभी पता है क्या फील हो रहा है कि सर इससे अच्छा तो यही था, यही बढ़िया था। हमको पता है आपके मन में ये विचार चल, अभी भी कुछ ऐसे स्टूडेंट है, सैकड़ों ऐसे विद्यार्थी जो सोच रहे हैं कि इससे अच्छा तो यही है। दस मिनट रुक जाइए, आपका जो मानसिकता है, आपकी जो सोच है वो बदल देंगे और कन्वर्ट कर देंगे कि नहीं आपने जो पढ़ाया वो बेस्ट है। समय दीजिए, बस इसका थोड़ा सा यूज करने के लिए सीखिए। ये यूज करने के लिए एक बार आ जाएगा ना, फिर तो पेन पेपर की कोई आवश्यकता ही नहीं है, फिर तो पेन पेपर की कोई आवश्यकता नहीं। देखिए एक और सवाल, जैसे हम लिए तीन दो चार, फिर दो तीन या फिर दो तीन दो, ऐसे ले लीजिए हमने, और हमें इसको गुणा करना है। देखिए बहुत ही सिंपल है, करना क्या है, इजीली मेथड मक्खन की तरह करेंगे गणित को। हमने बोला पहले इन दोनों को गुणा करिए, सोचिए हमने बोला था ना, तो चार दुनिया आठ, वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक अंक लिखना है। फिर तिरछा तिरछी गुना करिए, चार तिया बारह और दो दूनी चार, चार तिया बारह दो दूनी चार, बारह चार, चार तिया बारह दो दूनी चार, बारह चार सोलह, अभी हाथ में एक, याद रखिए। अब फर्स्ट एंड लास्ट, तीन दूनी छह, लास्ट एंड फर्स्ट, चार दूनी आठ, तीन दूनी छह, चार दूनी आठ, आठ छह चौदह, चौदह और हाथ में एक था, चार दूनी आठ, तीन दूनी छह, अभी अभी रुकिएगा, ये हो गया ना, हाँ, तीन दूनी छह, चार दूनी आठ, आठ छह चौदह, और ये भी होगा ना क्योंकि ऊपर नीचे भी गुना करना होता है, तीन दूनी छह, चौदह छह बीस और हाथ में एक था, बीस और एक इक्कीस, अभी हाथ में दो है। अब लास्ट स्टेप में ये करना है, फोर्थ स्टेप में कि भाई इन दोनों को गुना करेंगे, तो तीन तिया नौ और दो दूनी चार, ठीक है, तीन तिया नौ, दो दूनी चार, नौ चार तेरह, और हाथ में दो था, तेरह दो पंद्रह, अभी भी हाथ में एक है, तीन दूनी छह एक सात, पचहत्तर एक सौ अड़सठ। बताइएगा। बहुत बढ़िया, बहुत सारे विद्यार्थी इसका उत्तर दे रहे हैं, विकास, पूजा, आ, और है भाई कौन, विपिन, कुणाल, आर्यन, बहुत सारे विद्यार्थी ने इसका उत्तर दिया। वेरी वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आई बात समझ में? देखो ये हमें पता है कि इसको सीखने के बाद आप कोई तुर्रम खान नहीं बन जाओगे, I can understand, लेकिन आप इसको सीखने के बाद ना जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बैठोगे, पॉइंट टू बी नोटेड, तो जो चीज दो मिनट में होना चाहिए वो आप दस सेकंड में करोगे, समय की बचत है। और आपको पता है कि अभी जिस दौर में आप चल रहे हो ना, वहां का आ गया टाइम इज मनी।
समय ही पैसा है, आप जितना समय बचाओगे उतना पैसा बचेगा। बात समझ में आया? वेरी गुड, गुड इवनिंग जितने भी विद्यार्थी हैं सबको गुड इवनिंग, सबको नमस्कार, सबका वेलकम है ड्रीम क्लासेस में। चलिए एक और सवाल, चलिए जल्दी से बनाइए, देखते हैं सबसे पहले कौन। कहा गया ना, आज देखिए जरा भाई किसमें कितना है दम। जल्दी जल्दी जल्दी। चलो भाई, एक विद्यार्थी ने कहा कि पहले आप हमारा नमस्ते ले लीजिए फिर हमें सब कुछ समझ में आएगा। चलिए ले लिया भाई, अब बनाओ। आइए, जितने भी नए स्टूडेंट हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा पे शेयर जरूर करिएगा, ठीक है जी। सवाल बहुत ही सिंपल है, देखिए करना है क्या। पहले इन दोनों को गुना, तो चार तिया बारह के दो लिखेंगे, बारह नहीं लिख सकते आप, वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक अंक यूज करना है। तो चार तिया बारह के दो, हाथ में रह गया एक, ध्यान रखना हाथ में एक, जिसको पैचा बोलते हैं। चार दूनी आठ और तीन तिया नौ, ऐसे होता है, इन दोनों में गुना और इन दोनों में गुना। तो चार दूनी आठ, तिरछा तिरछी गुना, चार दूनी आठ और तीन तिया नौ, जोड़िए दोनों को, नौ आठ सत्रह, और हाथ में एक था, सत्रह एक अठारह, अभी भी हाथ में एक है। अब फर्स्ट एंड लास्ट, पांच चक बीस, और लास्ट एंड फर्स्ट तीन दूनी छह, बीस छह, पहले जोड़ लीजिए छब्बीस, फिर अप एंड डाउन तीन दूनी छह, छब्बीस छह बत्तीस, और हाथ में एक था, बत्तीस और एक तैतीस, अभी हाथ में तीन हो गया। अब क्या करना है, पांच तिया पंद्रह, ये वाला एरिया, ये वाला सेक्शन, पांच तिया पंद्रह और दो दूनी चार, पंद्रह चार उन्नीस, पांच तिया पंद्रह, दो दूनी चार, पंद्रह चार उन्नीस, और हाथ में तीन था, उन्नीस तीन बाईस, अभी भी हाथ में दो, तो पांच दूनी दस, दस दो बारह, बारह तेईस बिरासी, बहुत बढ़िया, बारह तेईस बिरासी, वेरी गुड डियर स्टूडेंट। चलो बहुत बढ़िया कि आप लोगों ने, बहुत सारे स्टूडेंट ने उत्तर दिया है बारह तेईस बिरासी, क्या बात है, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपके लिए बहुत, अब देखिए समय, अब समय बच रहा है, अब आपकी मानसिकता चेंज हो रही कि हम, आपने जो सीखा था बचपन में वो गलत नहीं है, वो अपने जगह सही है, लेकिन जिस दौर में आप आ चुके हो, जिस, जिस कैटेगरी में आप आ चुके हो, जिस लेवल पे आप आ चुके हो, वो अब आपका काम नहीं आएगा। ठीक है, तो ऐसी चीजें अब देखिए बोला गया है कि सर कितना प्रैक्टिस करें, हम कह रहे कितना नहीं करें, आप एक ही चीज को प्रैक्टिस करिए, लेकिन बार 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 बार। ठीक है, अगर सफलता पानी हो ना तो थोड़ी सी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। जब तक अपने आप को भुनाओगे नहीं तब तक आपको सफलता मिलेगी नहीं। चलिए एक और सवाल, फोर फाइव थ्री two four three. Last question है ये, उसके बाद टाइप हम चेंज कर देंगे, मतलब इसी में नया कुछ लेकर आएँगे अभी आपको। जल्दी फटाफट उत्तर करिए। एक विद्यार्थी भाई कुणाल, इनका कहना है कि ये TRICK कहाँ से लाते हो भाई? जब आपके अंदर भंडार हो जाएगा ना गणित का, तो यस ये सारी TRICK आप अपने आप खुद ही बना दोगे, ठीक है। तो TRICK को लाते नहीं हैं, जनरेट करते हैं, ठीक है। कोशिश रहती है कि कुछ नया, कुछ अच्छा, कुछ स्पेशल बनाते रहें आप लोगों को। चलिए देखिए, तीन तिया नौ, वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक अंक ही लिख सकते हैं हम। अब देखिए तीन तिया नौ, अप एंड डाउन, तिरछा तिरछी पांच तिया पंद्रह और चार तिया बारह, अभी तो कोई पैचा है नहीं, पांच तिया पंद्रह, चार तिया बारह, पंद्रह बारह सत्ताईस के साथ अभी हाथ में दो है जी। अब फर्स्ट एंड लास्ट, चार तिया बारह, लास्ट एंड फर्स्ट, तीन दूनी छः, बारह छः अठारह, और अप एंड डाउन पांच चक बीस, चार तिया बारह, तीन दूनी छः, बारह छः अठारह, पांच चक बीस, अठारह अड़तीस, और हाथ में दो था चालीस, चालीस के जीरो, हाथ में रहा चार, चालीस के जीरो, हाथ में रह गया चार। इसको लिखने की भी कोई आवश्यकता नहीं भाई, ये काम करना चाहिए अच्छे ढंग से। फिर हम इस एरिया को करेंगे, क्योंकि पहले फर्स्ट फिर फर्स्ट एंड सेकेंड, देखिए पहले फर्स्ट लाइन, फिर फर्स्ट एंड सेकेंड, फिर फर्स्ट सेकेंड थर्ड, फिर लास्ट से सेकेंड, फिर फर्स्ट, काम खत्म। यानी पांच स्टेप में आपको करना है ये। अब देखिए ये तीन हो गया, चौथा में क्या करना है, ऐसे चार चक सोलह, हाथ में चार है याद रखिएगा, चार चक सोलह और पांच दूनी दस, चार चक सोलह ऐसे, चार चक सोलह पांच दूनी दस, तो सोलह दस छब्बीस, और हाथ में चार था, छब्बीस चार तीस के जीरो, अभी भी हाथ में तीन है, और चार दूनी आठ, तीन ग्यारह, double zero seven nine, double one double zero seven nine, गणित हो गया बिल्कुल मक्खन। बात समझ में आया? Double one double zero seven nine, concept clear एकदम। किसी भी एग्जाम में आप जाकर बैठो, ये आपके, आपके लिए रामबाण साबित होगा डियर स्टूडेंट। चलिए एक और बात करते हैं। अब देखिए, अब आपको हम बताएंगे कैलकुलेट बाई, ठीक है, फाइव। टेंशन मत लीजिए, दो दो चार चार सवाल करते चलेंगे और बढ़ते चलेंगे। कुछ लोग क्या है ना, कुछ लोग क्या है कि बहुत कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट। कैलकुलेट बाई फाइव मतलब अगर आपको किसी भी संख्या को पांच से कैलकुलेट करना हो, किसी भी संख्या को, एज लाइक मान लीजिए हमने लिखा बारह गुने पांच, तो हमें पता है कि सर बारह पचे साठ होता है, ठीक है। हमने लिखा बत्तीस गुने पांच, तो थोड़ा सा लड़खड़ाएगा, लेकिन बोल देंगे कि सर तीस पचे डेढ़ सौ, पांच दूनी दस, एक सौ साठ होगा। आप समझिए इस चीज को, हमें पता है आप कर सकते हो, यू कैन डू दिस, लेकिन आप कितने समय में कर सकते हो ये मैं आपको आज बताने वाला हूं। जैसे यहां देखिए, ठीक है, अब मान लीजिए कि 120 गुने ओहो, चलो कोई बात नहीं भाई 120 गुने पाँच। हमने टॉपिक क्या बनाया? मल्टीपल बाई फाइव। अभी पाँच लिया हमने, अभी पच्चीस लेंगे, दस लेंगे, बीस लेंगे, पचास लेंगे, पचहत्तर लेंगे, सौ लेंगे, एकदम मक्खन करेंगे गणित को। अभी देखिए, जैसे मान लीजिए कि हमने लिया एक सौ एक सौ आठ गुने पाँच। देखो अब समस्या थोड़ी बढ़ेगी, आप आप ध्यान दो थोड़ा सा। एक सौ छत्तीस गुने पाँच, ठीक है, मान लीजिए हमने लिया एक सौ अट्ठासी गुने पाँच। अब देखिए शुरू वाला तो एकदम मक्खन लग रहा है कि सर बारह पचे साठ हो गया, बत्तीस पचे दो सौ दस हो गया, एक सौ साठ हो गया। अब आपको करना क्या है, पॉइंट टू बी नोटेड, इसको भी ट्रिक से बनाएँगे। जैसे हल्का वाला तो बन गया कि बारह गुने पाँच हो गया या जो भी है, ठीक है, इस तरह की समस्याएँ वो सॉल्व कर दी जाएगी। लेकिन अब सवाल है कि सर थोड़ा सा लेवल बढ़ेगा, जैसे नौ हजार सात सौ बहत्तर गुने पाँच रहे, तब क्या करोगे, तब आपको परेशानी हो जाएगी। अब परेशानी मैं ला दूँगा, दो चार मिनट समय दो ना, मैं आपको परेशान कर दूँगा इस चीज को लेकर। देखिए करना क्या है, अगर संख्याएँ सम संख्या हो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सम हो या विषम हो, अगर आपको किसी भी संख्या में पाँच से गुना करना है, या जैसा कि आप देख रहे हैं हेडिंग भी हमने बनाया कैलकुलेट बाई फाइव, कि अगर आपको किसी भी संख्या में पाँच से गुना करना है, आप क्या कर दो, आप इसका आधा कर दो, बारह का आधा छह, छह पर एगो जीरो। आपको पाँच से गुना करना है, बत्तीस का आधा सोलह, इजी है, एक सौ बीस का आधा साठ, पर एगो जीरो लगा दो, एक सौ आठ का आधा चौवन, पर एगो जीरो लगा दो, एक सौ छत्तीस का आधा छह दूनी बारह, आठ दूनी सोलह, सही बात है, छह दूनी बारह और आठ दूनी सोलह अड़सठ, पर एगो जीरो लगा दो, ठीक है। एक सौ अट्ठासी के आधार नौ दूनी अठारह और चार दूनी आठ, एगो जीरो लगा दो। कितना इजी हमने बताया पहले ये बताइए, ठीक है, कितना इजी हमने बताया ये बताइए, कैसा लगा? अभी थोड़ा सा हार्ड, अभी थोड़ा सा लेवल, थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं, क्योंकि बिना लेवल बढ़ाए चीजें आसान नहीं होगी आपके लिए, और मैं बिल्कुल तैयार हूं कि हम आपका लेवल बढ़ा दें। कैलकुलेट बाई फाइव, जैसे मान लीजिए नौ आठ चार और गुने पांच करना है। अब बताइए बिना पेन पेपर उठाए पॉसिबल है ये? ये वाला था पॉसिबल, लेकिन आप हमको ईमानदारी से बताइए नौ सौ चौरासी गुने पांच आप कर पाइएगा बिना पेन पेपर उठाए? असंभव है ये, हमको भी पता है। मान लीजिए पांच छह तीन चार रहे और गुने पांच रहे, हिम्मत है तो करके दिखाइए बिना पेन पेपर उठाए, करना ही पड़ेगा। पांच एक बीस के जीरो हाथ में रहा दो, पांच तीन पंद्रह दो सत्रह, अब इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। मान लीजिए ठीक है वन एट थ्री सिक्स है इंटू फाइव है, अभी सिर्फ पांच बताए, अभी बहुत कुछ बताएँगे हम आपको। मान लीजिए अंठानवे चालीस है और गुने पांच है। आइए क्या बोला हमने कि पहले इसका आधा कर दीजिए, तो नौ सौ चौरासी का आधा क्या होगा, चार दूनी आठ, उनचास दूनी अंठानवे, दो दूनी चार पर एक जीरो। करके देख लीजिए, कैलकुलेटर भी फैले है हमारे सामने।
आप करके देख लीजिए, कैलकुलेटर भी फेल है, प्रॉमिस करते हैं। पांच छह तीन चार गुने पांच, तो छप्पन का अट्ठाईस दूनी छप्पन और चौंतीस का सत्रह दूनी चौंतीस, अपर एगो ज़ीरो। क्या लग रहा है? अट्ठाईस सत्रह ज़ीरो। यहां देखिए नौ दूनी अठारह, अठारह का आधा नौ और छत्तीस का अठारह, अठारह दूनी छत्तीस पर एगो ज़ीरो। कुछ नहीं है। अंठानवे का आधा होगा उनचास और चालीस का आधा होगा बीस, और पांच से गुना करना है तो ज़ीरो, मतलब आधा करके ज़ीरो। अब समस्या कि सर कुछ ऐसा बताइए जिसमें परेशानी हो, जैसे हम परेशान होने वाला भी क्वेश्चन बताएंगे। जैसे मान लीजिए कि अगर आपको 175 गुने पांच करना हो, दिक्कत होगा? बिल्कुल होगा। मान लीजिए आपको 225 गुने पांच करना हो, हंड्रेड परसेंट दिक्कत होगा। मान लीजिए कि आपको एक सौ एक सौ पैंतालीस गुने पांच करना हो, या फिर मान लीजिए कि आपको एक सौ सैंतीस गुने पांच करना हो, मतलब ऐसी संख्या जो थोड़ा सा जिसमें दो से पूरा पूरा भाग ना लगे, बिल्कुल इसके लिए भी हम तैयार हैं। अब बताइए आप कि 175 का आधा क्या होता है? 175 का आधा करिए। अब जैसे 176 था तो तुरंत कर रहे थे, दो से कट रहा था, अभी विषम संख्या है, दो से कटेगा तो पॉइंट में आएगा। तो आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह और प, एक पांच बचा, सात दूनी चौदह, सतासी दशमलव पांच आएगा इसका आधा। और एक सौ पचहत्तर का आधा होगा ना सतासी दशमलव चार, सतासी दशमलव पांच। और आप बताइए कि अगर सतासी दशमलव पांच में उसके बाद क्या करना है, एक ज़ीरो बैठा देना है। तो इस बार ज़ीरो नहीं बैठाइएगा, इस बार क्या करिएगा ना, अगर पॉइंट के बाद एक अंक आए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, क्योंकि दस से गुना करने पर एक पर एक ज़ीरो यानी पॉइंट के बाद एक अंक, तो ऐसे कंडीशन में क्या कर दीजिए, पॉइंट को इग्नोर कर दीजिए, आठ सौ पचहत्तर हो जाएगा। समझने की कोशिश करिए, इसका आधा करने के बाद अगर पॉइंट के बाद एक अंक रहे, पांच वाले गुना में, दूसरे वाले में नहीं, अगर एक अंक रहे तो दशमलव को इग्नोर कर दीजिए। क्यों? क्योंकि अगर आप साढ़े सतासी, ठीक है, अगर आप साढ़े सतासी में दस से गुना करिएगा तो आपका 875 ही आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है। समझ में आ रहा है? अब देखिए, सीखने की कोशिश करिए। अब 225 गुने पांच है, अब कैसे करिएगा कि 25 गुने 200 गुने पांच एक हजार, पच्चीस गुने पांच एक सौ पच्चीस, पॉसिबल है, लेकिन अगर बढ़ा दे तो नौ हजार सात सौ चौदह, नौ हजार सात सौ सत्ताईस गुने पांच, ऐसे मुंह देखते रहिएगा, फिर पांच से गुना करिएगा जैसे बच्चों की तरह करते हैं। 225 का आधा होता है एक सौ बारह दशमलव पाँच होता है, एक दो सौ पच्चीस का आधा एक सौ साढ़े बारह होता है। और पॉइंट के बाद एक ही अंक है ना, एक अंक तब जब दसम, जब दस पांच से गुना करना हो, क्योंकि वो सिंगल डिजिट है ना। पॉइंट हटाइए, ग्यारह पच्चीस, एक सौ पैंतालीस गुने पांच करना हो तो सात दूनी चौदह, दो दूनी चार, साढ़े बहत्तर आएगा। पॉइंट हटा दीजिए खाली, बस सात सौ पच्चीस आएगा। करके देखिए, रो एकदम मक्खन होगा गणित। सबको आ रहा है समझ में? बिल्कुल बिल्कुल होगा जी।
देखिए एक सौ सैंतीस गुने पाँच है तो एक सौ सैंतीस का आधा छह दूनी बारह, छह दूनी बारह और आठ दूनी सोलह, साढ़े अड़सठ होता है, एक पॉइंट के बाद एक अंक है, छह सौ पचासी हो गया। क्या संतुष्ट हैं आप लोग? हाँ या ना में जवाब दीजिए, जल्दी हाँ या ना में जवाब दीजिए। संतुष्ट हैं या नहीं? संतोषम परम सुखम होता है जी। मजा आ रहा है आज के क्लास में एकदम। अभी तो बहुत कुछ बाकी है, आज की क्लास एकदम शानदार जानदार होने वाली है। अब हेडिंग बनाइए कैलकुलेट बाई टेन, और टेन में जरूरत नहीं भाई, टेन छोड़ दीजिए, तो एगो जीरो लगाइएगा तो दस से गुना। हेडिंग बनाइए कैलकुलेट बाई ट्वेंटी फाइव, हेडिंग बनाइए कैलकुलेट बाई, ठीक है, कैलकुलेट बाई ट्वेंटी फाइव। अगर आपको किसी संख्या में 25 से गुणा करना हो तो कैसे यूं मक्खन की तरह गुणा कर सकते हैं, आइए सीखिए। मतलब पेन पेपर का कोई जरूरत नहीं, जैसे अभी सीखे थे ना वैसे ही सिखा देंगे। कैलकुलेट बाई ट्वेंटी फाइव, जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ लिखा 24 गुने पच्चीस, हमने यहाँ लिखा 36 गुने पच्चीस, हमने यहाँ लिखा चौवालीस गुने पच्चीस, हमने यहाँ लिखा चौंसठ गुने पच्चीस, और हमने यहाँ लिख दिया मान लीजिए चौरासी गुने पच्चीस, हमने यहाँ लिख दिया बिरानवे गुने पच्चीस, हमने यहाँ लिख दिया एक सौ बीस पच्चीस। That's all. पहले इतना सीखिए, ठीक है, फिर इसमें धीरे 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 लेवल भी बढ़ाएंगे, पहले छोटा लेवल तो होने दीजिए। अब देखिए रूल कहता है कैलकुलेट बाई 25 में कि अगर आप किसी संख्या में 25 से गुना कर रहे हैं और आपको पेन पेपर उठाने की जरूरत नहीं, आप चाहते हैं कि यूं दाएं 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 चुटकियों में गुना हो जाए, तो रूल कहता है कि आप क्या कर दीजिए, जिस संख्या में, जिससे नहीं देना तो 25 से ही गुना करना है, जिस संख्या में आपको 25 से गुना करना हो उस संख्या में भाग दे दीजिए 4 से, और भाग देने के बाद टू गो जीरो दीजिएगा लगा जो भाग फल आएगा। यहां भी हमको लिखना चाहिए था कि अगर आप किसी संख्या में 5 से भाग गुना कर रहे हैं तो आप भाग दे दीजिएगा 2 से, ठीक है ना? और जो भागफल आए उसमें अंत में एगो ज़ीरो लगा देंगे। ये चीज लिखना हमने भूल गया, आई I mean mean, भूल गए, सॉरी। तो यहाँ पर नहीं भूलेंगे भाई, यहाँ पर सीखेंगे। हर चीज इंसान को कुछ ना कुछ सिखाता है। तो कैलकुलेट बाय 25 में आपको करना कि एकदम मक्खन की तरह कि आप जिसमें 25 से गुना करना चाहते हैं, जिसमें कैलकुलेशन करना चाहते हैं, मल्टीपल करना, मल्टीपल कह सकते हैं हम लोग, कैलकुलेट हम लिख रहे हैं बार बार, आप इसको मल्टीपल कर सकते हैं, मल्टीपल बाय 25। तो आपको जिसमें आपको 25 से गुना करना हो, ठीक है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसमें 4 से भाग दे दीजिए। तो बताइए 24 में 4 से भाग देंगे तो आएगा 6, और दो जीरो इसलिए क्योंकि ये डबल डिजिट है, वहाँ एक जीरो इसलिए क्योंकि हम 5 से गुना कर रहे थे, वो सिंगल डिजिट है, ठीक है ना। तो ऐसे कंडीशन में 24 में 4 से भाग देंगे 6, और 6 पर दो को जीरो लगा। 36 में अगर आपको 36 गुने 25 करना है तो यहाँ हमने 24 में 4 से भाग दिया था, अब 36 में 4 से भाग देंगे तो 9 बार में और दो को जीरो लगा दीजिए। आपको 44 गुने 25 करना है तो 44 में 4 से भाग दीजिए 11 और दो को जीरो लगा दीजिए। अगर आपको 64 में 25 से भाग गुना करना है तो 64 में 4 से भाग दीजिए 16, 16 चक चौसठ सोलह, और उसके बाद दो को जीरो लगा दीजिए, ठीक है ना। हाँ 16। चौरासी में आपको चौरासी में पच्चीस से गुना करना हो तो चौरासी में 4 से भाग दीजिएगा 21, और यहाँ पर दो अंक है तो डबल जीरो। आपको बिरानवे में देना है, बिरानवे गुने पच्चीस करना है तो बिरानवे में चार से भाग दीजिए तेईस, तेईस चक बानवे और डबल जीरो लगा दीजिए। एक सौ बीस गुने पच्चीस करना है तो एक सौ बीस में चार से भाग दीजिए आई थिंक थर्टी, और थर्टी पे डबल जीरो। अब आपके मन में ये भी विचार चल रहा होगा कि ठीक है भाग लग गया तब ना सर, अगर नहीं लगता भाग तो तब भी बनेगा, परेशान काहे हो रहे हैं। अब इस बार जो भी क्वेश्चन देंगे उसमें किसी में भी चार से भाग नहीं लगेगा, बिल्कुल बने रहिए। आपको हर आपके मन में क्या विचार चल रहा है ना, आप क्या कितना सोच सकते हैं, वो हमारे पास ऑटोमेटिकली आ चुका है संदेश कि भाई आप क्या सोच रहे हैं। बात समझ में आया? समझ में आ रहा है सबको? चलिए हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, बिल्कुल आ रहा होगा सबको समझ में। अच्छा, आज जो स्पेशल बात हम बताने वाले थे वो तो भूल ही गए कि देखिए पांच अप्रैल से हमने मैथ स्पेशल फाउंडेशन बैच की शुरुआत की है, ठीक है। एक घंटा हम दोपहर 12 बजे भी पढ़ाएंगे और एक और नया टाइम टेबल हम इस बैच में ला रहे हैं, मतलब आपको दो घंटे का हम शेड्यूल देंगे इसमें, ठीक है ना। 12 बजे और एक और टाइम। इस बैच की offline fees three thousand thirty five hundred rupees के आसपास रहता है, पैंतीस सौ का बैच रहता है हमारा एप्लीकेशन ऑफलाइन में, लेकिन ऑनलाइन आपको छह सौ निन्यानवे पड़ेगा बारह महीने की वैलिडिटी के साथ। लेकिन अगर आप पाँच या छह अप्रैल तक बैच को ज्वाइन कर लेते हैं तो ये जो छह सौ निन्यानवे है इसमें भी दो सौ घटा दीजिए, मतलब दो सौ रुपये का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जा रहा है सिर्फ कब तक, पाँच या छह अप्रैल तक, क्योंकि छह अप्रैल से हम बैच की शुरुआत कर रहे हैं, यहाँ पाँच लिखा हुआ है, छह को शुरू करेंगे बैच, ठीक है ना। तो अगर आप इस पर 200 का डिस्काउंट, इसमें भी 200 का डिस्काउंट, तो सात छह सौ निन्यानवे में 200 घटाइए, चार सौ निन्यानवे। लेकिन कब तक, आज कल तक। एप्लीकेशन पर जाइए, एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, प्ले स्टोर में सर्च करिए ड्रीम क्लासेस ऑफिशियल। ये बैच अभी इसमें कुछ नहीं पढ़ाया गया है, इसके अंदर पिछले बैच की रिकॉर्डेड वीडियो डाल दी गई है, ठीक है, पीडीएफ नोट सब कुछ डाल दिया जाएगा। और सबसे बड़ी खासियत कि रिकॉर्डेड वीडियो ऑलरेडी डाल दिया गया है, ये बैच एप्लीकेशन पर आ चुका है, लाइव पढ़ाएँगे, रिकॉर्डेड ऑलरेडी आपके कोर्स के अंदर ऑलरेडी रहेगा, और नोटबुक देनी हमारी जिम्मेदारी है। सेट अस्सी सेट प्रैक्टिस भी देंगे, पुराने वाले बैच में देखिए डाला हुआ है, अभी ऐड किया जा रहा है धीरे धीरे। तो ये बैच बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। अरिथमेटिक, सिंप्लीफिकेशन, नंबर सिस्टम और एडवांस मैथ तीनों इसमें पढ़ाएँगे, ये प्रॉमिस है हमारा, ठीक है ना। पिछले फाउंडेशन बैच में भी एडवांस पढ़ा के ही छोड़ना है, जो भी चल रहा है एक फाउंडेशन बैच मैथ रीजनिंग। अच्छा, सेम कंडीशन इसका भी है, अगर आप पाँच अप्रैल से, अच्छा इसकी लाइव क्लास एकदम फिक्स है, ये आपको शाम में तीन बजे चलेगी। अगर लाइव छोड़ दिए कोई दिक्कत नहीं, रिकॉर्डेड जब मर्जी हो जब देख लो। अच्छा, इसमें भी यही खासियत है कि पिछले बैच की रिकॉर्डेड रिकॉर्डेड वीडियो लगभग 200 लेक्चर इसके अंदर आज डाली जाएगी रात में फ्री में, मतलब जैसे ही आप बैच लेंगे 200 वीडियो आपकी फ्री हो गई। इसमें भी 599 दिख रहा है, 200 घटा दीजिए, 200 का ऑफर है इसमें भी, वही 5 या 6 अप्रैल को इस बैच की शुरुआत करेंगे। तो 6 अप्रैल को से पहले अगर आप इस बैच को लेते हैं तो जहां पाँच सौ निन्यानवे ऑफलाइन बैच की फीस है 2000, लेकिन ऑफलाइन ऑफलाइन की 2000, ऑनलाइन बच्चे पाँच सौ निन्यानवे में खरीदेंगे। इसमें भी 200 घटाइए, 399 ही पड़ेगा। सारी सुविधाएं क्या क्या पढ़ाएँगे, किस एग्जाम के लिए है। और ये दोनों बैच हमारे application dream classes official search करिए प्ले स्टोर पर, ड्रीम क्लासेस ऑफिशियल, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। फिर से मैं बोल रहा हूँ, ड्रीम क्लासेस ऑफिशियल, जाइए इंस्टॉल करिए, रजिस्टर करिए और बैच को ज्वाइन करिए। कल तक ऑफर है, डायरेक्ट जाके बाय नाउ करिए ना, कोई फोन की जरूरत नहीं। अगर दिक्कत आ जाए, ठीक है ना, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर बैच परचेज करने में दिक्कत आए तब, ठीक है, आप इस नंबर पर पे करके स्क्रीनशॉट भी दीजिएगा अपने दोस्त के नंबर से भी, तो हमारी टीम ज्वाइन कर देगी। जेन्युइन टीम है, कोई दिक्कत नहीं होगा, पर एकदम भरोसा रख लीजिए, ठीक है।
चलिए यहाँ तक हो गया क्लियर, बात क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम क्या पढ़ रहे थे जी, हाँ, कैलकुलेट बाई 25, और इसमें हम ये पढ़ रहे थे कि सर जब चार से भाग नहीं लगे तब, बिल्कुल सही बात है भाई, जब नहीं लगे तब क्या करेंगे। बिल्कुल देखिए, मान लीजिए इस बार हम ले रहे हैं, मान लीजिए हमने ले लिया छब्बीस, छब्बीस गुने पच्चीस, कोई बात नहीं। मान लीजिए हमने ले लिया बयालीस गुने पच्चीस, मान लीजिए हम ले चुके हैं पचास गुने पच्चीस, वैसे तो ये आसान है पचास गुने पच्चीस वाला, लेकिन फिर भी मान लीजिए हमने ले लिया सत्तर, या फिर कोई जीरो वाला मत लीजिए, हमने ले लिया छियासठ गुने पच्चीस। चलिए सीखिए, आइए। ऐसी संख्या जिसमें चार से भाग ना लगे फिर भी आपको पच्चीस से गुना करना हो, कैसे करेंगे? कोई दिक्कत नहीं है। आप बताइए, अगर आप छब्बीस में चार से भाग दीजिएगा तो क्या होगा? छः चक चौबीस, साढ़े छः, देखिए ना, आ, चार चार छक चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, तो छब्बीस और चौबीस और अट्ठाईस के बीच में छब्बीस है, तो चार छक चौबीस, छः दशमलव दो बचा दो भागे चार यानी आधा, तो साढ़े छः आया, आया ना साढ़े छः। और आप देखिए अगर आपको पच्चीस से गुना करना है तो हम क्या बोले थे, गुना करने के बाद दो गो जीरो लगाइएगा, दो गो जीरो लगाइएगा या गुना करिएगा सौ से, तो आपको पता है सौ से गुना करेंगे तो एक पर दो जीरो यानी पॉइंट दो अंक उधर खसकेगा, और दो अंक खसकेगा तो खत्म हो गया ये पॉइंट, यानी साढ़े छह सौ का निर्माण करेगा। बात समझ में? ये बीपीएससी के लिए भी ये बैच है जी, आप बिल्कुल परेशान मत होइए, आप लीजिए तो सही, भरोसा रखिए हमारे ऊपर। चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी कर रहे हैं, एसएससी का कोई भी एमटीएस, सी एच एस एल, सीजीएल कोई भी हो, साथ ही साथ जैसे बिहार एसएससी हो गया, बीपीएससी टीआरई थ्री, टीआरई फोर के लिए बहुत बढ़िया है। अब टीआरई कब, टीआरई थ्री कब ले लेगा मुझे नहीं पता, लेकिन अगर बी टीआरई फोर के लिए है तो बहुत अच्छी बात है। टीआरई थ्री भी अच्छा है क्योंकि इसके अंदर रिकॉर्डेड वीडियो ऑलरेडी डाल दिया गया, आप एक बार चेक तो करिए बैच के अंदर जाकर, ये सुविधा हमने ऑलरेडी दे दी है कि जाइए और पढ़िए, ठीक है ना। सबसे बड़ी सुविधा कि आपको लाइव का इंतजार नहीं करना है, अगर रिकॉर्डेड बने तो रिकॉर्डेड पढ़िए स्पीड में एकदम, ठीक है। फीस भी एकदम नॉर्मल है, एक साल आप हमारे साथ पढ़िएगा, मुश्किल से 400-500 दे रहे हैं, मुश्किल से महीने का पचास रुपया पड़ा, ठीक है। यहाँ देखिए बयालीस गुने पच्चीस है तो आप बयालीस गुने चार कर लीजिए, पहले बयालीस गुने चार कर लीजिए, सॉरी बयालीस भागे चार करिए तो दस चक चालीस, साढ़े दस, साढ़े दस होगा ना, क्योंकि दस चक चालीस और ग्यारह चक चौवालीस, तो दस और ग्यारह के बीच में बयालीस आ रहा है तो साढ़े दस, और सौ से गुना करिएगा तो दो गो पॉइंट उधर हट गया, दस पचास हो गया, क्योंकि सौ से गुना करने के बाद पॉइंट दो अंक उधर खसकता है, तो वो आपका वही अंतर हो जाएगा जो हम कह रहे थे।
जैसे पचास गुने पच्चीस है, ये तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस बारह सौ पचास, लेकिन कोई बात नहीं। मान लीजिए कि अब अपने नियम से चलेंगे तो पचास को चार से भाग देंगे तो बारह चक अड़तालीस, क्या साढ़े बारह सौ होगा? साढ़े बारह होगा, पॉइंट हटाएँगे क्योंकि सौ से गुना करना है। छियासठ गुने पच्चीस तो आप ग्यारह चक बारह चक अड़तालीस सोलह चक चौसठ, सत्रह चक अड़सठ, तो साढ़े सोलह, सोलह चक चौसठ होगा, साढ़े सोलह पॉइंट हटाइएगा, सोलह सौ पचास का निर्माण करिएगा। क्या समझ में आ रहा है आप सभी को? चलिए हम आगे बढ़े। अब आप लोग हेडिंग बने बन जाएगा ना। अब देखो मान लो कुछ ऐसी संख्या, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि आपको करना है पंद्रह गुने पच्चीस, अब हमने कुछ विषम संख्या ले ली, कोई बात नहीं, पहले आप पंद्रह में चार से भाग दे दो, चार तिया बारह, तीन जीरो बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पच्चीस पच्चीस, चार पच्चीस बीस, तीन दशमलव सात पाँच आएगा। पंद्रह में चार से भाग दीजिएगा ना तो तीन दशमलव सात पाँच, और सौ से गुना करिएगा तो पॉइंट हट जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव। यानी मान लीजिए कि आपको forty five into twenty five चाहिए, बहुत ही सिंपल है, पैंतालीस में चार से भाग दीजिए, ग्यारह, ग्यारह चक चौवालीस, एक बचा एक बटे चार, ग्यारह दशमलव दो पाँच, और सौ से गुना करिएगा पॉइंट हट जाएगा। एकदम हो गया गणित मक्खन करना क्या, एकदम इजी तरीका है ये। बात समझ में आया? यस या नो में जवाब दीजिए। तो भाज्य हो, सम हो, विषम हो, कोई भी संख्या हो, हमने अभाज्य संख्या भी रख ली भाई, अच्छा नहीं रखा, रख सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको सत्रह गुणे पच्चीस करना हो, ये एक अभाज्य संख्या है, तो चार तिया बारह, नहीं अच्छा चार चक सोलह, चार चक सोलह, एक बचा चार, चार दशमलव दो पाँच, पॉइंट हटा दीजिए, फोर टू फाइव का निर्माण करेगा। तो चीजें बिल्कुल आसान और एकदम सरल भाषा में हो सकता है सॉल्व, ठीक है। चलिए अब हेडिंग बनाइए, सब लोग हेडिंग बनाइए, next topic calculate by fifty, calculate by fifty. इसके बाद एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम शुरू करेंगे। पहले ये वाला हेडिंग बनाइए, कैलकुलेट बाई फिफ्टी, कि अगर आपको किसी संख्या में पचास से गुना करना हो, कोई भी संख्या हो एज you like, बहुत ही सिंपल तरीका है ये कैलकुलेट बाई फिफ्टी। मैं बताने वाला हूँ अभी आपको। जैसे मान लीजिए कि एक संख्या हम लिए, ठीक है ना, आ, कौन सा ले ले, कुछ भी ले लीजिए, अट्ठारह गुने पचास करना हो, तो आसान तो ये भी है, ठीक है। मान लीजिए कि बयालीस गुने पचास करना हो, मान लीजिए one zero six into fifty करना हो, पचास करना हो, मान लीजिए एक सौ अट्ठाईस गुने पचास करना हो, कुछ भी एज you like, विषम संख्या भी ले सकते हैं आप लोग। मान लीजिए हम्म, एक सौ पैंसठ गुने पचास करना हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, कुछ भी लीजिएगा आंसर वही आएगा। मान लीजिए दो सौ पंद्रह गुने पचास करना हो, कोई दिक्कत नहीं। आइए करना क्या, अगर किसी संख्या में आपको पचास से गुना करना हो तो आप क्या कर लीजिएगा, भाग दे दीजिएगा दो से और भाग देने के बाद गुना कर दीजिएगा सौ से। इससे आसान कोई मेथड नहीं है जो हम आपको बता रहे हैं। दो से भाग देकर सौ से गुना, तो अठारह में दो से भाग देंगे तो कितना आएगा नौ, और सौ से गुना करना यानी दो जीरो बैठा देना। बयालीस में दो से भाग देंगे इक्कीस, और पचास से गुना करना है ना, तो सौ से पचास मतलब हाफ करके डबल कर देंगे, हाफ करके पचास का डबल सौ होता है, सौ से गुना कर देंगे। क्या ये समझ में आ रहा है? एक बार हम जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ लाइव हैं वो एक बार हाँ या ना में जवाब देंगे। बहुत ही सिंपल है। अब 106 का आधा क्या होता है सर? 106 का आधा होता है तिरपन, और 100 से गुना करेंगे तो डबल जीरो। 128 का आधा छः दूनी बारह, चार दूनी आठ और डबल जीरो। एक सौ पैंसठ का आधा आठ दूनी सोलह और दो दूनी चार, बेरासी दशमलव पाँच जीरो होगा। और सौ से गुना पाँच जीरो जानबूझकर हमने पचास पाँच नहीं रहने दिया, वरना कंफ्यूजन होता है। तो बेरासी दशमलव पाँच जो ठीक है ना, और सौ से गुना करिएगा तो दो अंक है ही, क्योंकि सौ से गुना करना यानी पॉइंट दो अंक उधर रख सकता है, तो आपका हो जाएगा बेरासी पचास। दो सौ पंद्रह का आधा हो जाएगा एक सौ सात दशमलव पाँच जीरो, और पॉइंट हटा दीजिए क्योंकि सौ से गुना करना है। तो है कुछ नहीं, कुछ और सवाल जो हम आपके स्क्रीन पर रख सके, जो आपके सारे माइंड के अंदर जितने भी डाउट्स चल रहे हैं वो सभी कवर हो सके। जैसे मान लीजिए सैतालीस गुने पचास, कुछ हार्ड वाला ले लीजिए, संतानवे गुने पचास, दो सौ नौ गुने पचास, तीन सौ उन्नीस गुने पचास। अब इससे हार्ड क्या हो सकता है अब बताइए, ठीक है ना। चार सौ सैंतीस गुने पचास, अब इससे हार्ड कुछ नहीं है, जो इतना सीख गया वो सब कुछ कर लेगा वो। मजा आ रहा है सबको? हाँ, तो करना क्या है, सैतालीस का आधा होता है क्या, तेईस दूनी छियालीस, साढ़े तेईस, साढ़े तेईस को तेईस दशमलव पाँच जीरो लिखिएगा, अच्छा लगेगा। तेईस दशमलव पाँच भी लिखिएगा, लेकिन दो अंक खसकाने के लिए फिर एक जीरो बैठाना पड़ता है, तो ऐसे रखिए। अब सौ से गुना करिएगा तो दो अंक इधर आ जाएगा, तेईस पचास हो जाएगा। संतानवे गुने पचास करना है तो संतानवे का आधा पैंतालीस दूनी नब्बे, छियालीस दूनी अड़तालीस दूनी छियानवे, आठ दूनी सोलह, साढ़े अड़तालीस यानी अड़तालीस पचास पॉइंट हटा देंगे, दो अंक उधर आ जाएगा। बात के लिए दो सौ नौ गुने पचास, दो सौ नौ का आधा होता है एक सौ चार दशमलव पाँच, पॉइंट हटा दीजिए, दो अंक उधर चल गया, हो गया आपका।
क्या इजी हम बना पा रहे हैं एक टॉपिक को? हाँ या ना? यस या नो में जवाब दीजिएगा जितने भी। यस या नो में जवाब दीजिएगा जितने भी स्टूडेंट हैं। तीन सौ उन्नीस गुने पचास, तीन सौ उन्नीस, तीन सौ का आधा डेढ़ सौ और उन्नीस का आधा नौ दूनी अठारह, तो हमको लगता है कि एक सौ उनसठ दशमलव पाँच जीरो होगा। डेढ़ दूनी तीन सौ, नौ दूनी अठारह, साढ़े नौ, पॉइंट हटाएंगे दो अंक उधर चला जाएगा, चार सौ सैंतीस का हो जाएगा दो सौ अठारह पचास, पॉइंट हटाएंगे दो अंक उधर चला जाएगा। कैसा लगा ये कॉन्सेप्ट? अच्छा लगा? हाँ या ना में जवाब दीजिए पहले सब लोग, फिर आगे बढ़ेंगे। सब लोग हाँ या ना में जवाब दीजिए। और जो नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है, सब लोग जल्दी जल्दी से। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना? हम आगे बढ़ें? एक बार बता दीजिए कि जी सर बिल्कुल बढ़ा जाए आगे, तब हम आगे बढ़ेंगे। बढ़े आगे? हाँ जी, फालतू बात करने वाले भी हैं क्या कोई यहाँ पे? यही खोज रहे हैं आप लोग। संजीवनी बैच में लाइव क्या है? संजीवनी बैच तो कंप्लीट हो गया ना, उसमें एडवांस बचा हुआ है, जिस दिन एडवांस की शुरुआत करेंगे आ जाएंगे लाइव संजीवनी बैच में, ठीक है। चलिए हेडिंग बनाइए, सौ के नजदीक वाला गुना। ये एक टॉपिक हमने कल पढ़ाया था, एक अभी बाकी था। सौ के नजदीक वाला एक टॉपिक हमने कल पढ़ाया था, एक टॉपिक अभी बाकी है आपका, और वही एक टॉपिक आज क्लियर करना है, क्योंकि जो सारे टॉपिक्स हैं, सारे डाउट्स हैं, वो क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगे ना।
चलिए, गपशप नहीं, अब आगे देखिए ध्यान से। देखो, अगर आप लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं तो बिल्कुल कमेंट पर ध्यान नहीं दीजिए, यहाँ ध्यान दीजिए, ठीक है? हमारे कमेंट से बेटर होगा कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट पे फोकस करिए। कमेंट पर वो फालतू लोग आते हैं जाते हैं, पर जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ के जाते हैं, ये बात समझ के रखिएगा, ठीक है? हाँ, अगर आपका ध्यान है, आपने ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम सुना था, वो कभी-कभी जब अपने शहर के लिए जाते हैं ना, जाते थे तो स्टेशन पर उनकी गाड़ी बहुत लेट होती थी, तो वो क्या करते थे, किताबें पढ़ते थे, उन्हें किताबें पढ़ने का बहुत शौक था, तो वो किताबों में इतना लीन हो जाते थे ना पढ़ते पढ़ते कि गाड़ी कब आई और कब उनकी गाड़ी छूट गई और चली भी गई। बाद में जब किताब खत्म हुआ पढ़ा हुआ तो उनको पता चलता था कि हमारी गाड़ी तो छूट चुकी है। तो बनिए तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर बनिए, ठीक है? हाँ, अब ध्यान इधर उधर रहेगा तो कैसे काम चलेगा। चलिए बाकी टॉपिक की बात करते हैं। सौ के नजदीकी संख्या का गुणा। जैसे हमने एक एक संख्या ऐसे रखा, पंचानवे गुने छियानवे। पिछला जो क्लास था उसमें हमने आपको सौ से अधिक वाला बताया था, आज हम सौ से कम ले रहे हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको यही नॉर्मल कोई गुना करने के लिए बोल दे 95 फाइव इंटू नाइन्टी सिक्स, कर तो देंगे, लेकिन बात है सर टाइम इज मनी, समय की बचत कैसे करेंगे। छः पचे तीस के जीरो, हाथ में रहा तीन, छः पचे तीस के जीरो, हाथ में रहा तीन, नौ छक चौवन और हाथ में तीन था, चौवन तीन संतावन, नौ पचे पैंतालीस के पाँच, हाथ में रहा चार, नौ नमा इक्यासी चार पचासी, जीरो सात पाँच बारह, पाँच पाँच दस और एक ग्यारह, आठ और एक नौ, नौ एक दो जीरो। तो ये था कुछ कुछ नहीं, लेकिन यहाँ पर अगर तीन चार सेकेंड में बन जाए तो फिर क्या क्या बात है। देखिए आज का हमारा टॉपिक क्या है, सौ के नजदीक वाली संख्या का गुना, मतलब सारे प्रश्न सौ के नजदीक हो, सारे संख्याएँ नजदीक हो। तो बताइए ये सौ के नजदीक है नाइन्टी फाइव है ना, आसपास ही है, लेकिन ये सौ से कम है, तो बताइए कितना कम, इन्हें कि पंचानवे का पांच और छियानवे का छह, वैसे बिल्कुल नहीं। बताइए ये सौ से कितना कम है, कहेंगे सर ये सौ से पांच कम है। और ये सौ से कितना कम है, इन्हें कि छियानवे का छह बोलिएगा, कहेंगे सर ये सौ से चार कम है। सुनिएगा मेरी बात, ये सौ से पांच कम है, ये सौ से चार कम है, तो कम गुने कम कर दीजिए, मतलब कम का तो गुना कम से, तो ये पांच कम ये चार कम, तो पांच चक सुनो, समझो, काम क्लियर हो जाएगा। अगर आप 95 को उठा रहे हैं तो आप ये बताइए छियानवे कितना कम है सौ से? ये नहीं कि छियानवे का छह ले लीजिएगा। कहेंगे सर हम 95 को उठाते हैं तो छियानवे सौ से चार कम है तो वो चार आप पंचानवे में जोड़िएगा नहीं, हटाइएगा, क्योंकि कम है वो सौ से। तो चार कम है तो पंचानवे में चार गया इक्यानवे। देखिए मिलाइए। अगर मन था कि नहीं सर पंचानवे का है, इस बार छियानवे उठाएँगे तो आप उठाइए छियानवे। तो हमने 96 को उठाया और ध्यान दीजिए 95 पर कि 95 सौ से कितना कम है, पाँच कम है। तो सौ से पाँच कम है तो 96 उठाइए और ये सौ से पाँच कम है तो छियानवे में पाँच घटाइएगा। मतलब दोनों में से कोई भी उठाइए, काम एकदम वही होगा जो आपने सोचा है। बात समझ में आया? अभी देखिए, मान लीजिए हमने लिया तिरानवे और गुने चौरानवे, इसकी कोई आवश्यकता नहीं, इसलिए हमने इसको एकदम निकाल फेंका है। बताइए ये सौ से कितना कम, इस बार कम हो रहा है ना? कहेंगे सर ये सात कम। अच्छा एक बात और याद रखिएगा, इधर दो डिजिट होना चाहिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, दो से ना तो कम ना तो ज्यादा, बाकी वो पहला वाला कल वाला रूल यूज करेंगे। कहेंगे सर ये सात कम और ये कितना कम, छह कम, तो कम गुने कम करिए, सात छक बयालीस। और अगर आप तिरानवे लेते हैं तो इधर वाला छह कम है तो तिरानवे में छह गया सतासी। और अगर आप चौरानवे लेते हैं तो ये सात कम, चौरानवे में सात गया सतासी। चल पंचानवे या फिर कुछ और ले लीजिए, ninety two into ninety seven, ये कितना कम, आठ कम, और ये कितना कम सौ से तीन कम, तो आठ तिया चौबीस। और अगर आप 92 लेते हैं तो ये तीन कम है जी 97, तो 92 लेते हैं तो ये तीन ही कम है, तो बेरा ये तीन कम है तो इसको इसमें घटाइएगा कम को, तो बिरानवे में तीन गया नवासी। मंजिल यूँ ही नहीं मिलती राही को, ठीक है जी, मेहनत तो करना ही पड़ेगा आपको अच्छे ढंग से। बात क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, गणित हो रहा है मक्खन, नहीं हो रहा है तो उसको मक्खन बनाइए। चलिए छियानवे गुने संतानवे, आइए कितना कम है, चार कम है, और ये तीन कम है, तो चार तिया बारह। और अगर आप छियानवे लेते हैं तो ये तीन कम है, छियानवे में तीन घटाइए, मान लीजिए हमने लिया इक्यानवे गुने चौरानवे तो ये कितना कम है नौ, और ये कितना कम है छ छः कम है ना? तो नौ कम है, छः कम है, नौ छक चौवन, नौ छक चौवन। और अगर आप इक्यानवे उठाते हैं तो ये कितना कम है? छः कम है तो इक्यानवे में छः घटाइएगा, पचासी। अब हमें नहीं लगता है कि अब आपको और अधिक ज्ञान की प्राप्ति करनी चाहिए। ठीक है? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? इस बैच के ऊपर एडमिशन लगातार जारी है, देर नहीं करिए, बार बार बैच नहीं ओपन होता है हमारा, छः महीने में एक बैच लेकर आते हैं, चार पाँच महीने में, ठीक है ना। पिछला बैच अक्टूबर नवंबर में आया था और अभी अप्रैल में लेकर आए हैं। और ये जो विद्यार्थी इस बार ट्वेल्थ का पेपर दिए हैं, मतलब जिनका रिजल्ट हो गया, ट्वेल्थ में पास हो गए, उनके लिए एक बहुत सुनहरा अवसर है कि तीन चार पाँच दस हजार खर्च ना करके four ninety nine, three ninety nine, five ninety nine में अपने सपनों को साकार कर सकते हैं आप। आपको इतना ज़बरदस्त यहाँ पे हम पढ़ाएंगे ना मैथ रीजनिंग, हम प्रॉमिस करते हैं कि आपको ऑफलाइन जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये मेरा वादा है, भरोसा रखिए, भरोसा कभी नहीं तोड़ेंगे। आइए एप्लीकेशन पर एकदम निश्चिंत होकर खुद से बाई नाउ कर लीजिए एप्लीकेशन पर, भरोसा पर कि भाई वन मिलियन होने वाला है राहुल सर का, और एक भरोसा है, एक विश्वास है, ये आपका परिवार है ये, ठीक है ना। और इसी भरोसे पर आप इस बैच को लीजिए निश्चिंत होकर। पढ़ाने में कोई कमी नहीं, लगभग 300 क्लास तो बिल्कुल लाइव पढ़ाएंगे, ढाई तीन सौ क्लास, हाँ उतना पढ़ा देंगे, और दो ढाई सौ क्लास रिकॉर्डेड, वो तो हालांकि सेम सेम ही रहेगा कुछ कुछ, ठीक है ना। आ, कुछ नए नए टॉपिक्स, कुछ नए नए कंटेंट हम ऐड करेंगे इस बार लाइव क्लास में। ये भी उसका भी यही रूल है, ठीक है ना। रीजनिंग का सिलेबस थोड़ा छोटा रहता है, इसमें लगभग डेढ़ सौ लेक्चर लाइव आपको मिलेंगे, डेढ़ सौ लेक्चर आपको रिकॉर्डेड मिलेगा, इसलिए तीन सौ live plus video recorded lecture. अभी जो ऑफर है पाँच या छः अप्रैल तक, ये पाँच सौ निन्यानवे में दो सौ घटा दीजिए, इसमें भी छः सौ निन्यानवे में दो सौ घटा दीजिए। और हाँ, ये मत सोचिए कि हर बार घटेगा, ऑफर खत्म बाद में आपको इतना ही पे करना पड़ेगा, ये हंड्रेड परसेंट तय है। ऑफर खत्म तो बाद में आपको इतना ही पे करना पड़ेगा। ओके, हाँ, तो भरोसे पे आइए और आप अपने दोस्तों को भी इस बैच के बारे में बताइए। ये हमारे एप्लीकेशन पर है, कल आपको इसके अंदर डेमो वीडियो मिल जाएगा, सिलेबस वगैरह। सिलेबस क्या सोचना, अरिथमेटिक एडवांस पूरा पढ़ाएंगे, इसमें वर्बल नॉन वर्बल अस्सी सेट प्रैक्टिस देंगे। जो बुक आई है ना हमारी, हमारी एक बुक आई है अस्सी सेट प्रैक्टिस की, वो हम आपके लिए लॉन्च कर रहे हैं बहुत जल्द, ठीक है। Okay, bye bye, take care, good night.